Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज भी मैं आपके लिए कुछ ऐसा टिप्स लेकर आ चुकी हूँ जिसके मदद से आपका घर और kitchen के काम बहुत ही आसान हो जाएंगे, साथ ही में आप खुद के लिए टाइम निकल पाएंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का मेरा पहला टिप है आटा चालने वाला चलनी को लेकर के। इस तरह का चलनी का इस्तेमाल हम सभी लोग करते हैं, लेकिन ये चलनी जब पुराना हो जाता है या तो फिर कहीं से ये फट जाता है तो इसका इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं लेते हैं, बेकार समझ के हम फेंक दिया करते हैं। तो इसको बिल्कुल भी ना फेंकें। इसी के मदद से यानी कि पुराना चलनी की मदद से आज एक बहुत ही बढ़िया सा ऑर्गेनाइज़र बनाऊंगी जो आपके kitchen में बहुत काम आएंगे। तो सबसे पहले आप कोई सा भी एक नुकीले चीज़ ले लीजिए और उसको क्या कीजिए, अच्छे से गर्म कर लीजिए। और फिर उसके बाद देखिए चलने के बॉर्डर में जो डिज़ाइन बना हुआ है ना, तो एक एक डिज़ाइन में एक एक छेद कुछ इस तरह से बना करके तैयार कर लीजिए। और ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से ये तैयार हो चुका है। अब हमें इसे हैंग करना है। तो इसे हैंग करने के लिए हमें धागे की ज़रूरत पड़ेगी। आपके पास जो भी धागा है आप ले सकते हैं, मेरे पास ऊन था तो मैं यहाँ पे ऊन का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो अब हमें क्या करना है, तीन ऊन लेना है। तो बराबर से मैं इस तरह से ऊन को कट कर रही हूँ और बराबर वाला कट कीजिएगा ताकि कहीं से ऊंचा कहीं से नीचा ऐसा बिल्कुल भी ना हो। अब तीनों ऊन को तीनों साइड में कुछ इस तरह से दो तीन गांठ लगा करके अच्छे से फिक्स करके बांध देना है। तो फ्रेंड्स, इसे बांधते टाइम अच्छे से फिक्स करके बांधिएगा ताकि ये आसानी से खुले ना और इसको हम अच्छे से यूज़ कर पाएँ। अब तीनों ऊन को एक साथ में पकड़ के ऊपर के साइड में कुछ इस तरह से नॉट लगा देंगे ताकि इसको हम हैंग कर पाएँ। तो ये हैंगिंग के लिए पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। अब हमें चाहिए कुछ इस तरह का हुक। तो इस तरह का हुक ना मेरे पास था, यानी कि मैंने इसको घर पे ही बनाया है। मेटल की चूड़ी को कट करके ए शेप दे दी हूँ और इस तरह का हुक बन के तैयार हो चुका है। तो मेरे सब मेरे पास काफ़ी सारी हुक है, तो जितना भी है उन हुकों में इस तरह से जो छोटा छोटा छेद बनाई थी ना, उसी छेद में इस तरह से डाल दूँगी। और बस इस ऑर्गेनाइज़र के लिए हमें और कुछ भी करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी और कुछ नहीं करेंगे तो ऐसे ही ये ऑर्गेनाइज़र तैयार हो चुका है। इसका इस्तेमाल लेंगे हम kitchen में। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं सीधा kitchen में। kitchen में आ करके कहीं पर भी इसको टांग करके रख लीजिए। तो ये देखिए, तो ये बन चुका है बर्तन स्टैंड। तो आप छोटी मोटी जो भी बर्तन है, जैसे कि ग्लास हो गया, छोटी छोटी कटोरी वगैरह को इस तरह से इस छन्नी में आप रख सकते हो। और इसका दूसरा यूज़ और भी बढ़िया है, जिसे देख के आप खुश हो जाओगे। तो यहाँ पर जो हुक हमने लटकाए हैं ना, उन हुक में ये जो छोटी मोटी टूल जो हम इस्तेमाल करते हैं, जैसे करची हो गया, छलनी, ग्रेटर, सीजर, इस तरह का जो छोटी मोटी टूल जो अक्सर ढेरों बर्तनों के साथ गुम हो जाता है और जब हमें चाहिए होता है ना तो बहुत ही ज़्यादा हमें ढूंढनी होती है। तो उन सभी टूल को इस तरह से अगर हैंग करके रखोगे तो आपको लेने में भी बहुत आसानी होगी। और दूसरी बात तो ये देखिए कि रखने का भी झंझट पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी, है ना। कितना यूज़फुल आइडिया। मुझे ये टूल, मुझे ये ऑर्गेनाइज़र बहुत ही बढ़िया लगा है। आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल भी ना भूले। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप।
तो यहाँ पर हमने लिए हैं प्रेस। प्रेस का इस्तेमाल हर घर में होता है, लेकिन प्रेस का इस्तेमाल करने के बाद प्रेस का जो वायर है ये इधर उधर फैलता ज़्यादा है, क्योंकि इसको हम समेट के नहीं रख पाते हैं ठीक से, इस वजह से ये फैलता है। तो इसको समेट के रखने का एक बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है। इस तरह से वायर को आप समेट लीजिए, उसके बाद कुछ इस तरह का जो हमारे पास क्लचर वगैरह होता है ना, एक क्लचर को आप ले करके वायर को इस तरह से अच्छे से इसके साथ सेट करके रखिए। फिर आप देखेंगे ये वायर बिल्कुल भी नहीं फैलेगा और वो जगह भी क्लटर फ्री हो जाएगा, है ना कितना बढ़िया सा यूज़। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताऊंगी सुई में धागा डालने का एक बहुत ही आसान सा तरीका, क्योंकि क्या होता है आई साइट वीक होने पे या तो फिर जीरो साइज सुई में धागा डालना बहुत ही बड़ा चैलेंज हो जाता है हम सभी के लिए। तो इसके लिए ऐसा क्या किया जाए, क्योंकि कुछ ऐसे सिलाई होती है जो छोटी सुई के सिवा होती ही नहीं है, जैसे कि जीरो साइज सुई यहाँ पर मैंने लिया हुआ है और इसी जीरो साइज सुई में मैं आपको धागा डाल के दिखाऊंगी, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए इसके लिए हमें करना क्या है, इसके लिए कुछ नहीं करना है, बस एक टूल बनाएंगे, वो भी एक चम्मच के मदद से जो हर घर में मौजूद होता है। फिर उसके बाद हमें लेना है एक झाड़ू के बाल। तो क्या होता है फ्रेंड्स, झाड़ू के बाल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, लचीले और पतला होता है, जिस वजह से यहाँ पर मैं झाड़ू के बाल का ही इस्तेमाल की हूँ। अब हम क्या करेंगे, देखिए इस बाल में जो एक्स्ट्रा रेशे हैं उसे हमें कुछ इस तरह से साफ कर लेना है ताकि ये और ज़्यादा पतला हो जाए। जैसे कि मेरे पास जीरो साइज सुई है तो इसलिए मैं अच्छी तरीके से इसको तैयार कर रही हूँ। थोड़ा सा वीडियो को ध्यान से देखिएगा तो आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में भी आएगा और आप जब खुद अप्लाई करेंगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट भी मिलेगा। और फिर देखिए कुछ इस तरह से बाल को मैंने फोल्ड कर लिया है और चम्मच का जो डंडी है वहाँ पर हमें इसे फिक्स करना है। तो फिक्स करने के लिए मैं यहाँ पर डबल टेप का इस्तेमाल ले रही हूँ। अगर आपके पास सेलो टेप है तो आप सेलो टेप भी लगा सकते हैं। मेनली हमें इसे अच्छी तरीके से फिक्स करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स कुछ इस तरह से ये फिक्स हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, लेंगे सुई और सुई में इस बाल को कुछ इस तरह से हमें डालना है। ये देखिए जैसे कि आप सभी को मैंने पहले ही बोला कि ये बाल बहुत ही ज़्यादा पतला, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, जिस वजह से जीरो साइज सुई में भी ये बाल बहुत ही अच्छी तरीके से डल जाएगा। उसके बाद हमें क्या करना है, ये जो झाड़ू का बाल है उसी के अंदर हमें धागा को डाल देना है। धागा को डालने के बाद और कुछ नहीं करना है, सीधा हम सुई को कुछ इस तरह से खींच लेंगे। तो इस तरह से जैसे ही हम सुई को खींचेंगे ना तो अपने आप सुई के अंदर धागा डल जाएगा बहुत ही बढ़िया तरीके से, है ना कितना कमाल का आइडिया। तो इस तरह से अगर आप धागा लगाएंगे सुई में तो जीरो साइज सुई में भी आप बहुत ही बढ़िया तरीके से धागा को लगा पाएंगे। बहुत ही बढ़िया और बहुत ही यूज़फुल ट्रिक लगी है मुझे। अगर आपको ये ट्रिक यूज़फुल लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि इस टिप का लाभ सभी लोग उठा पाएँ।
और हाँ, इस टूल को आप एक बार बना करके रख लीजिए और जब जब आपको यूज़ करना है तब तब आप यूज़ कीजिए। चम्मच की जगह आप कॉइन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिएगा, इस तरह का टूल आपको ऑनलाइन में या मार्केट में मिल जाएंगे, लेकिन वो काफ़ी महंगे होते हैं, तो आप घर पे ही बना करके इसका यूज़ लिया कीजिए। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। मैंने यहाँ पे लिया है खलबट्टा। खलबट्टा का यूज़ हर घर में होता है, सभी लोग हम लोग यूज़ करते ही हैं। तो इसमें हम सब चीज़ कूटते हैं, जैसे कि अदरक लहसुन भी कूटते हैं, कभी कुछ कभी कुछ, इस तरह से तो हम कूटते ही रहते हैं। लेकिन क्या होता है कभी कभी ना इसमें से बहुत ही बैड स्मेल आता है। जैसे कि कभी अदरक लहसुन पीस लिए और अदरक लहसुन का स्मेल बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है, तो इस वजह से इस खलबट्टे में से अदरक लहसुन का स्मेल बिल्कुल भी नहीं जाता है, चाहे इसको हम कितना भी अच्छी तरीके से साफ कर ले। तो इसके लिए एक छोटा सा ट्रिक आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा। इसके लिए आपको चाहिए न्यूज़पेपर, और न्यूज़पेपर का दो टुकड़ा कुछ इस तरह से कट कर लीजिए। तो एक टुकड़ा न्यूज़पेपर में कुछ इस तरह से इसका जो बट्टा है उसको अच्छी तरीके से मोड़ के रख लीजिए, और दूसरा टुकड़ा क्या कीजिए, इस तरह से मोड़ते हुए इसके अंदर कुछ इस तरह से डाल दीजिए। उसके बाद यहाँ पर और एक काम करना है, आपको लेना है विनीगर, और विनीगर को कुछ इस तरह से न्यूज़पेपर में डाल दीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से। उसके बाद आपको क्या करना है, इस खलबट्टे को पूरे रात के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए और फिर आप सुबह उठ के देखेंगे इस खलबट्टे में जितने भी बैड स्मेल है वो पूरी तरीके से रिमूव हो जाएगा। जैसे कि न्यूज़पेपर और विनेगर डाला हुआ है, जिस वजह से ये बैड स्मेल पूरी तरीके से ख़त्म हो जाता है। फिर उसके बाद आप सिंपल पानी से धो लीजिए, है ना कितना यूज़फुल आइडिया। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। I hope आप सभी को आज का वीडियो यूज़फुल लगा है। अगर वीडियो थोड़ा सा भी यूज़फुल लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, साथ ही साथ एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and thanks for watching.